उत्तराखंट के सिमंत जन्मत चमोली जिले में तन्फूल गाव है इसमें एक गुपा है इस एका गुपा में नंदी देवी ने भगवान शिव की तपस्या की थी इस गुपा में जब हम प्रवेश करते हैं तो सभी देवी देवताओं की आकृतियां प्राकृत रूप से बन है इस गुपा में भगवान शिव की अन्य काफी आकृतियां उग्री हुई है भगवान शंकर के जितने रूप है उसके सभी रूप की तस्वीरे यहां उग्री हुई है यहां पर आकाश गंगा के साथ 9 रूपों की तस्वीरे भी यहां उग्री हुई है यहां 33 कोटी देवता की तस्वीरी उगरी हुई है, इसके आगे विज्ञानिक भी फेल हो गए है, क्योंकि ऐसा कोई देव नहीं है, जिसकी यनहां तस्वीर ना हो, यह गुपा विज्ञानिकों के लिए भी अनसुलजी पहली है, विज्ञानिक यहां जाकर देखते हैं, तो उनको तो यह पुरे उत्तराखंड में माता नंदा देवी की राजरात यात्रा निकाली जाती है। प्राजरात यात्रा के 19 पड़ाव है। माता नंदा देवी को उत्तराखंड की इश्ट देवी माना जाता है। माता नंदी देवी को प्रकृती का रूप माना जाता है। माता नंदी देवी को उत्तराखंड में कई नामों से जाना जाता है। जैसे राज, राजेश्वरी, सुनदा, नंदनी, शिवा इत्यादी, नंदा देवी को धार में एक ताका प्रतीक माना जाता है। राज, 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 इस दिन चार सिंग वाले भेर को माता के रूप में छोड़ा जाता है। इसके इस बाद भेर को छोड़ दिया जाता है। यह यात्रा चमोली जिले के कसाब से शुरू होती है। और दसौली और बादान से होती हुई है। मात्रा 280 किलोमेटर की दूरी ते करती है। इनकुंड में इस यात्रा का आखिरी पडाव माना जाता है। इस यात्रा में अलमोडा, तठारमल, नैनी ताल से भी माता की दोलियां आती है। यात्रा को दुसरा पडाव नाटो गांव में होता है। इसके बाद यह यात्रा 200 स्थानों से होती हुई। नन्दा नगर घात से होती हुई नोटों में समाप्त होती है। इसके बाद नोटी गांव से होती है। अबकी बार यह यात्रा 2024 में शुरू होगी। आप लोगों से विनती है कि आप सभी लोग इस यात्रा में शामिल होने के लिए तैयार रहिए। नन्दा देवी परवत की उचाई 7,817 मीटर आंकी गई है। इस चोटी की मुख्या देवी के रूप में पूजा जाता है। विश्व की सो सबसे बड़ी चोटिया हिमालय पर ही पाई जाती है। इन चोटियों में एक चोटी नन्दा देवी है। ये चोटी अपनी संदर्ता और उद्भूत बनावट के लिए जानी जाती है। नन्दा देवी के दोनों और गलेशियर पाए जाते हैं। इसलिए माना जाता है कि मार्केट एवरेट पर चड़ने से ज़्यादा मुश्कि चाहिए। क्योंकि नन्दा देवी के शिखरों को भी बहुत दुर्गम शिखर माना गया है। दोस्तों आप लोगों को हमारी वीडियो कैसे लगी। ये जानकारी हमको कमेंट करके जरूर देना। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो खृपा करके हमार हनू इस्ट्री के चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद